हम्म।
और नकवी साहब, आपकी क्या राय है इन पांचों सवालों पे? और इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण सवाल आज की तारीख में यह है वो ये कि इंडिया गठबंधन एक रहेगा या नहीं रहेगा। सबसे बड़ा सवाल आज की तारीख में कि लोगों के मन में यह है कि विपक्षी लोग हैं, कांग्रेस की इनसे टक्कर है और कांग्रेस का बहुत सारा वोट बेस इन तमाम छोटे जो राजनीतिक दल है इनके वोट बैंक, वोट बैंक से मिलता है, एक दूसरे के प्रति इनसिक्योर है, एक आवाज है, बात नहीं कर सकते। आपको क्या लगता है?
देखिए, सवाल ये है ही नहीं कि इंडिया गठबंधन एक रहेगा या नहीं रहेगा।
हम्म, हम्म,
अगर मैं कहूँ कि साहब इंडिया गठबंधन एक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म,
तो सवाल यह है कि उसके इंडिया गठबंधन के एक रहने से उसके लोकसभा चुनाव जीतने की संभावनाएं क्या बनती हैं और क्या नहीं बनती हैं।
हम्म,
वो केवल एक ही रहे और हम सोचें कि एक है इसलिए वो लोकसभा चुनाव में बड़ी कड़ी टक्कर दे सकता है BJP को, तो ये सवाल मतलब ये थोड़ा आ, कमेंट दिक्कत है मुझे, क्योंकि जहां तक मैंने देखा है इंडिया गठबंधन को, मुझे लगता नहीं कि इंडिया गठबंधन में और ख़ास तौर से कांग्रेस पार्टी में चुनाव जीतने का कोई संकल्प है।
हम्म, हम्म,
क्योंकि अगर कांग्रेस पार्टी और चूंकि कांग्रेस पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है पूरे इंडिया गठबंधन में, इसलिए
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर कांग्रेस पार्टी राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के चुनाव में इतनी बुरी तरह हार जाती है, और वो हार क्यों हुई? वो हार इसीलिए हुई कि वहां पे उसको पूरा अति आत्मविश्वास था और उसने जीतने के लिए कुछ नहीं किया।
हम्म,
और जबकि BJP ने जब चुनाव शुरू हुआ था तो BJP ने एक लगभग हारी हुई बाजी जैसे होती है उस हिसाब से उतना डीमोटिवेटेड BJP शुरू में लग रही थी और उसने पूरी बाजी पलट दी।
हम्म,
तो ये होता है चुनाव जीतने और लड़, लड़ने का संकल्प कि हमें लड़ना है चुनाव। वो संकल्प मुझे कांग्रेस में नहीं दिखता, और कांग्रेस बहुत बड़ी पार्टी है और कई राज्यों में उसका असर है, तो इसलिए वहाँ दिक्कत है।
जी।
तो मेरा मेरे ख्याल से इंडिया गठबंधन के टूटने की कोई संभावना नहीं है, लेकिन सवाल हमें इस पर चर्चा करनी चाहिए कि उसके चुनाव जीतने की क्या संभावना है।
हम्म,
दूसरा सवाल आपका नीतीश कुमार को लेकर के है।
जी। हम्म,
नीतीश कुमार एक रहेंगे इंडिया अलायंस में या नहीं रहेंगे, इसके ऊपर कम से कम मैं तो दावे से कुछ नहीं कह सकता हूं, क्योंकि नीतीश कुमार को जितना मैंने जाना है वो बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल पॉलिटिशियन है और वो कई बार आखिरी समय में पलट चुके हैं, और इसलिए वो बहुत पलटूबाज नेता है। मैं उनके बारे में कुछ राय ऐसी बनाना नहीं चाहता। तीसरा सवाल क्या था आपका?
हम्म। कौन होगा इंडिया का प्रधानमंत्री का चेहरा?
मैं इस बारे में विनोद जी जो बात कर रहे थे उससे मैं सहमत हूँ कि इंडिया अलायंस को अभी कोई चेहरा पेश करना नहीं चाहिए।
हम्म।
कुछ लोगों ने ज़रूर कोई चेहरा पेश करने की कोशिश की थी, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इंडिया अलायंस के बड़े दल जो हैं वो कोई चेहरा पेश करेंगे। शरद पवार का बयान आ चुका है, इसलिए वो बिना किसी चेहरे के ही चुनाव लड़ेंगे। और
बट नकवी साहब, यहाँ पे एक सवाल ये खड़ा होता है कि नरेंद्र मोदी ने पूरे चुनाव को प्रेसिडेंशियल कर दिया है, 2014 हो 2019 हो, और ये भी देखने में आ रहा है जहां जहां मजबूत नेता अपने आप को प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री के तौर पर पेश करता है, जनता उनको पसंद भी करती, जनता उनको वोट भी देती। ऐसे में अगर इंडिया गठबंधन बिना किसी चेहरे के जाएगा तो क्या एडवांटेज मोदी को नहीं होगा?
तो बिल्कुल होगा मोदी का एडवांटेज अगर इंडिया अलायंस बिना किसी चेहरे के जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि किस चेहरे को वो इंडिया अलायंस पेश करे। तो ममता बनर्जी ने मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम सजेस्ट किया है, देखने में नाम बड़ा आकर्षक लगता है विपक्ष की ओर से, लेकिन सवाल यह है कि फिर वही नीतीश कुमार का सवाल आ जाता है कि नीतीश कुमार क्या करेंगे, नीतीश कुमार उनको प्रधानमंत्री के तौर पर स्वीकार करेंगे, नहीं स्वीकार करेंगे, तो और बाकी दूसरे दलों की क्या राय होगी। तो अगर इंडिया अलायंस कभी इस निर्णय पर पहुंचा भी कि उसे प्रधानमंत्री का चेहरा घोषित करना चाहिए, तो मल, उसके पास मल्लिकार्जुन खड़गे के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है जो सभी लोगों को स्वीकार्य हो।
हम्म। बिल्कुल। आपको क्या लगता है, क्या 2019 की तरीके से इस बार भी BJP को क्लीन एज है और वो आसानी से चुनाव जीत सकती है?
जी हाँ, मुझे इस मामले में कोई दुविधा नहीं है। BJP को बिल्कुल बड़ी क्लीन एज है और मुझे नहीं लगता है कि BJP चुनाव हारेगी। और अगर कोई ब्लैक स्वान इवेंट हो गई, कोई ब्लैक स्वान घटना हो गई, तभी ऐसी चीज संभव है, वरना ऐसी कोई संभावना मुझे दिखाई तो नहीं देती।
आ, आपको ऐसा क्यों लगता है?
देखिए, मुझे ऐसा इसलिए लगता है कि एक तो जो विपक्ष है हमारा, वो विपक्ष जितने भी मुद्दे ऐसे थे जिन मुद्दों पर मोदी सरकार को घेरा जा सकता था, उन मुद्दों में से किसी भी एक मुद्दों किसी भी एक मुद्दे को प्रभावशाली ढंग से नहीं उठा सकी, जनता को उससे नहीं जोड़ सकी विपक्ष। और इवन जो मुद्दे विपक्ष ने उठाए, मतलब जैसे जाति जनगणना का मुद्दा, उस जाति जनगणना जैसे मुद्दे को भी अभी हाल के विधानसभा चुनाव में हमने देखा कि कांग्रेस ने, राहुल गांधी कहते रहे, यहाँ लोग कहते रहे, लेकिन जमीन पर उस मुद्दे को मुद्दा बनाया नहीं गया। तो जो मुद्दे हैं, जिन मुद्दों पर आप प्रभावशाली ढंग से जनता के बीच पहुंच सकते हैं, उन मुद्दों पर कांग्रेस और विपक्ष मौन है। और ख़ासतौर इस समय सबसे बड़ा मुद्दा राम मंदिर का है। राम मंदिर बन रहा है, 370 का मुद्दा है। इन दोनों मुद्दों पर जो जो दो बड़े मुद्दे हैं और जनता के बीच हैं, इन दोनों मुद्दों पर की काट फिलहाल विपक्ष के पास है नहीं। विपक्ष का कोई ऐसा साफ रवैया 370 पे भी सामने नहीं आया है कि वो 370 का विरोध कर रहे हैं या समर्थन कर रहे हैं, और राम मंदिर के मुद्दे पर भी विपक्ष में कोई उन वो है मुद्दा, मतलब कोई उनका व्यू सामने नहीं आया। और दूस, दूसरी बात यह है कि अगर आप इस तरह से डिफेंसिव रहेंगे कि आप अपनी बात को जनता तक कह नहीं सकें, तो आपकी बात पहुंचेगी कैसे? मिसाल के तौर पर अगर BJP की हिंदुत्व की राजनीति है और अगर आपका सेकुलरिज्म में विश्वास है, तो अगर आप लोगों को ये बताएंगे नहीं कि सेकुलरिज्म क्यों बेहतर है और हिंदुत्व क्यों उनके लिए अच्छा नहीं है, और जब तक इसको केंद्रीय मुद्दा नहीं बनाएंगे तब तक तो आपके वैसे भी चुनाव जीतने की संभावना नहीं है। क्योंकि अगर उधर हिंदुत्व है और आप साफ हिंदुत्व करेंगे, जैसे मिसाल के तौर अभी कर्नाटक की बात है, आपने कहा कि हम हिजाब का फैसला वापस लेंगे और अगले दिन पलट गए, तो इसका मतलब आप एक ढुलमुल तरीके से चल रहे हैं, तो ढुलमुल तरीके से आप लड़ाई जीत नहीं सकते।
जी। बिल्कुल, यानी नकवी साहब आपके कहने का मतलब ये है कि अगर मैं आपकी बातों को पूरी तरीके से समझ पाया कि एक तरीके की लिस्टलेसनेस है इंडिया गठबंधन में और उनके अंदर वो किलर इंस्टिंक्ट नहीं है जीतने की जो होनी चाहिए, और कई मुद्दों पर उनका राय बड़ी, उनकी राय बहुत ढुलमुल है, उससे बहुत स्पष्टता की जरूरत है। और
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।